Sleeve design बनाने के लिए हमने यहाँ पर ये एक चौड़ी सी पट्टी ली है, जिसकी चौड़ाई हमने रखी हुई है साढ़े उन्नीस इंच और किनारे से हमने इसमें सिलाई लगा ली है और लंबाई में हमने सवा पाँच इंच रखी है। इसका हम नीचे बॉर्डर में चुन्नट डालेंगे और स्क्वायर कट के बहुत सारे टुकड़े हमने कट कर रखे हैं और एक पट्टी हमने ली हुई है। ये हमारा स्लीव है जिसकी लंबाई सवा बारह इंच है और चौड़ाई में सवा चौदह इंच। अब हम सबसे पहले जो हमारा स्लीव है उसमें ये पट्टी इस तरह से ज्वाइन करेंगे। ये हमने, ये पट्टी हमने बैक साइड से लगाई हुई है जो पलट के फ्रंट की ओर आएगी। ये देखिए, इस तरह से हम इसे पलटा के फ्रंट की ओर लाएंगे। इस तरह से हमने इसे फोल्ड करते हुए एक सिलाई लगा देंगे ऊपर से, बिल्कुल बराबर में, किनारे किनारे इसमें हम एक सिलाई लगा लेंगे। अब हमने जो स्क्वायर कट में छोटे-छोटे टुकड़े काटे हुए हैं उन्हें इस तरह से फोल्ड करते हुए ट्रायंगल शेप देना है और इस तरह से एक के ऊपर एक रखते हुए सिलाई लगा के एक लंबी सी पट्टी इसकी तैयार कर देंगे। ये देखिए, इस तरह से हमने एक लंबी सी पट्टी तैयार कर ली है। अब हमने जो चौड़ी पट्टी ली थी उसमें चुन्नट डालने, चुन्नट हम सेंटर से डालेंगे। सेंटर में हम इस तरह से चुन्नट डालेंगे बिल्कुल बराबर।
इस तरह से हमने एक साइड के चुन्नट डाल दिए हैं। अब इसी तरह से हम दूसरी ओर भी चुन्नट डालेंगे। ये देखिए, ये इस चुन्नट जो हम दूसरी ओर का चुन्नट है उसे इस ओर के चुन्नट की ओर का मुंह करके हम बनाएंगे। ये देखिए, इस तरह से हमारी चुन्नटों वाली पट्टी भी तैयार हो गई है। अब हम इसके ऊपर जो हमने ट्रायंगल शेप से लंबी पट्टी तैयार की थी उसे इस तरह से इसके ऊपर रखते हुए पहले हम इसमें इसको ज्वाइंट कर लेंगे। ये सिलाई हमारी पूरी हो गई। अब हमने जो हमना अपना ऊपर का स्लीव तैयार किया है उसका बीच सेंटर हम निकालेंगे और जो नीचे हमने किया है दोनों को सेंटर से सेंटर मिलाते हुए इस तरह से रखेंगे बराबर में और फिर इसके ऊपर से हम एक और सिलाई लगा देंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से कितनी आसान तरीके से कि हम बहुत ही खूबसूरत डिज़ाइन बनके हमारा तैयार हो जाए हो गया है, जो कि काफ़ी आसान भी है और जल्दी भी बन रहा है। तो फ्रेंड्स देखिए, हमारा ये स्लीव बनके तैयार हो चुका है। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए, मेरा डिज़ाइन पसंद आए तो वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद।